Hello guys, welcome to our channel depth study. आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है और आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशनल होने वाली है। क्यों? क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से किसी भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो admission form है ये हमारे यहाँ, यानी कि जीएफ कॉलेज का, ये शाहजहांपुर जीएफ कॉलेज का ये admission form है। इससे हम आपको बता सकते हैं कि आप किस तरीके से फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी ट्वेल्थ पास किया है और एडमिशन ले रहे हैं, कोई जीएफ में ले रहे हैं। अगर हम शाहजहांपुर की बात करें तो यहाँ तीन कॉलेजेस है, जीएफ कॉलेज है, ठीक है, और फिर उसके बाद यहाँ पर जो है एसएस कॉलेज है, डिग्री कॉलेज है, काफ़ी सारे यहाँ पर है। लेकिन यहाँ पर ये तीन कॉलेजेस में आप एडमिशन लेंगे तो admission form तो लगभग सभी का बराबर ही होता है, आप किसी भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हो। ओके, और ये ऐसा नहीं है admission form है तो केवल आप admission form ही भर सकते हैं, कोई भी फॉर्म हो आपको क्या करना है, पढ़ पढ़ कर भरना होता है। तो ये फॉर्म आपको बताने का यही मकसद है कि आप एक फॉर्म को भरने, आप एक फॉर्म समझेंगे तो आप इसके जरिए आप कई फॉर्मों को भर सकते हैं। कोई भी फॉर्म हो, काफ़ी बच्चे ऐसे होते हैं जो अपना फॉर्म खुद नहीं फिलअप कर पाते हैं, दूसरे से किसी बड़े से करवाते हैं या टीचर है कोई भी है उससे फिल करवाते हैं। तो यहाँ पर उन बच्चों के लिए इस वीडियो को बनाया जा रहा है जिसको फॉर्म को भरना नहीं आता है, इंग्लिश में उनको बोलने में पढ़ने में प्रॉब्लम होती है। बिल्कुल डिटेल में आपको बताएंगे हर एक बात, कहाँ पर आप किस चीज़ को फिल करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है कि यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर और लिखा हुआ है एंट्रेंस रोल नंबर, ठीक है। तो ये आपको फिल नहीं करना है, ये रोल नंबर जो दिया जाएगा वो यूनिवर्सिटी की ओर से दिया जाएगा, जो आपको फिल नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर भी वही लिखा जाएगा यूनिवर्सिटी इनरोल नंबर, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, अगर अगला हम बात करें, अगली चीज लिखी हुई है यहाँ पर एडमिशन ओल्ड एंड न्यू, ठीक है, ऑब्लिक लगाकर लिखा हुआ है। ओल्ड का मतलब होता है पुराना, न्यू यानी कि नया। अगर आप उस जो भी आपका कॉलेज है, अगर आपने फिर से एडमिशन लिया है तो अगर आप ओल्ड हैं उस कॉलेज के तो आप ओल्ड पे टिक कर दें, वरना आप न्यू पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद एस आर नंबर है। अब देखिए अगर आप ओल्ड स्टूडेंट हैं तो एस आर नंबर आपके पास होगा, और अगर आप न्यू हैं तो आप एस आर नंबर भी फिल नहीं करेंगे, वो भी आपको प्रोवाइड स्कूल करेगा, ठीक है, कॉलेज करेगा। फिर उसके बाद लिखा गया है कि नोट में please save this S R number for future reference, यानी कि ये जो एस आर नंबर आपको दिया जाएगा कॉलेज की ओर से, यूनिवर्सिटी की ओर से, तो वो आपको क्या करना है, सेव कर कर रखना पड़ेगा, ताकि आप अगर किसी फ्यूचर में आपको जरूरत पड़े तो आप उसको यूज कर सके। इसीलिए तो आपको इसको कहीं और एक सेव जगह पर लिखकर रख लेना है। उसके बाद हम आगे चले, यहाँ पर आपका जो है वो फोटो, अ, होगा, उसको चिपकाया जाएगा और यहाँ पर आपका हो सकता है सिग्नेचर कर दिया जाए। उसके बाद अगला ये देखिए बी पॉइंट जो लिखा है, class to which admission is being, uh, sought लिखा है, प्लीज अगेन, uh, टिक अगेंस्ट ईयर, यानी यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि क्लास दे रखा है यूजी, यूजी का मतलब होता है under graduate, first year, second year, third year, और ये लिखा हुआ है क्लास पीजी, पीजी का मतलब होता है पोस्ट ग्रेजुएट, आपका, अ, फाइनल है या, अ, या प्रीवियस है। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, केवल आपको क्या करना है, टिक करना है इस ऑप्शन में, आप जिसमें भी है। यानी देखिए अगर आप अंडर ग्रेजुएट का मतलब होता है आप बीएससी कर रहे हैं या बीए कर रहे हैं या बीकॉम कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं अंडर ग्रेजुएट यानी कि यूजी में। अगर पीजी की बात करें पोस्ट ग्रेजुएट की, तो उसमें आ जाता है एमएससी, एमए और साथ में आ जाता है एमकॉम। इतना समझ में आपको I hope आ गया होगा। अंडर ग्रेजुएट में ये सारी चीजें आएंगी और पीजी में हमारी पोस्ट ग्रेजुएट में जो एमएससी, एमए, एमकॉम है, ये सारी चीजें आ जाती हैं। अगर आपका जो सा भी ईयर हो आप उसको क्या करें, टिक कर दें। मान लिया आप भाई आपका न्यू एडमिशन है तो आप फर्स्ट ईयर पर ऐसे करके टिक कर दें।
और साथ में आपको यहाँ पर क्या करना है, अपना जो क्लास है वो भी लिख देना है। मान लिया यूजी यानी अंडर ग्रेजुएट में आप बीए, बीएससी या बीकॉम कर रहे हैं वो लिख देना है, जो भी आप कर रहे हो। और अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे, करने जा रहे हैं, जैसे कि आप एमएससी या एमकॉम या एमए करने जा रहे हैं, तो आप यहाँ पर लिख कर टिक कर सकते हो। उसके आगे देखिए लिखा हुआ है सब्जेक्ट्स टू बी ऑफर्ड, तो इसमें क्या करना जाएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है कि अंडर ग्रेजुएट सब्जेक्ट्स और इधर लिखा हुआ है पोस्ट ग्रेजुएट सब्जेक्ट्स। तो यहाँ पर क्या लिखा, अगर अगर आप अंडर ग्रेजुएट करने जा रहे हैं कि अगर आप बीएससी, बीए या बीकॉम करने जा रहे हैं, तो वो अगर आप करने जा रहे हैं तो यहाँ पर आप सब्जेक्ट्स फिल करेंगे, जो भी आपके पास सब्जेक्ट हो। मान लिया अगर आप बीएससी करने जा रहे हैं, अगर आपके यहाँ पीसीएम है, पीसीएम का मतलब होता है यहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, तो आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ भर देंगे। एक ऑप्शनल होता है वो आपको कॉलेज की ओर से पता चल जाएगा। उसके बाद अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट करने जा रहे हैं तो यहाँ पर आपको जो भी आपका सब्जेक्ट हो वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद चलिए आगे चलते हैं। आगे लिखा हुआ है, नोट में लिखा हुआ है use only capital letters for filling the basic biodata. साफ साफ लिखा गया है। अब जितनी भी यहाँ से डिटेल्स भरी जाएंगी वो सारी कैपिटल लेटर्स में भरी जाएंगी। कैपिटल का मतलब है जो बड़ी एबीसीडी होती है उसमें। तो पहली चीज लिखी हुई है नेम ऑफ कैंडिडेट, यहाँ पर कैंडिडेट का नेम लिखा जाएगा जो हाई स्कूल की मार्कशीट में आपका रिकॉर्डेड होगा, ठीक है। तो यहाँ आप अपना क्या करेंगे, अपने जो नेम है आपका वो जो, जो भी एडमिशन ले रहा है उसका नेम यहाँ पर आप फिल करेंगे। उसके बाद इन हिंदी, यहाँ पर हिंदी में फिल किया जाएगा। उसके बाद लिखा हुआ है मेल एंड फीमेल, आप अगर मेल है तो मेल पे टिक कर दें, वरना अगर आप फीमेल है तो आप फीमेल, यानी कि अगर आप पुरुष है तो मेल पे, स्त्री है तो आप फीमेल पे टिक कर दें। उसके बाद मदर टंग, मदर टंग यानी मातृभाषा, आप हिंदी, आपकी जो मदर टंग है वो हिंदी है, इंग्लिश है, जो भी आपकी है तो वो आप यहाँ पर लिख दें। आपको ये याद रखना है कैपिटल लेटर्स में ही आपको फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी डीओबी लिखी जाएगी जो आपके हाई स्कूल के सर्टिफिकेट में होगी, ठीक है। डीओबी का मतलब है डेट ऑफ बर्थ, जो आपकी जन्म तिथि होगी। यहाँ पे डेट डे आ जाएगा, यहाँ पर मंथ और यहाँ पर ईयर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर फादर्स का नेम, फादर का जो भी आपका पिता का नाम है वो यहाँ पर आप फिल कर देंगे, वो भी सभी कैपिटल लेटर्स में, हर एक लेटर को आपको एक बॉक्स में ही फिल करना है। मान लिया यहाँ पर अगर हम बात करें किसी एक सूरज मान लिया लिखना है तो एस यहाँ पर आ जाएगा, यू आर ए जे, यानी कि हर एक लेटर को, हर एक कैरेक्टर को आपको एक एक बॉक्स में फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पर ऐसी मदर का नेम आप यहाँ पर फिल कर देंगे, यानी मम्मी का नाम। उसके बाद occupation of father and guardian, मान लिया अगर आपके पास मतलब जो भी आपका फादर का व्यवसाय है, पिताजी जो भी काम करते हैं, या जो भी आप गार्जियन के अगर लगाते हैं डॉक्यूमेंट, तो जो भी आपका गार्जियन जो भी काम करते हैं वो यहाँ पर लिखा जाएगा। कुछ भी या काम यहाँ पर हो सकता है, जो भी उनका काम हो वही काम को यहाँ पर लिखा जाएगा। उसके बाद इसकी आपकी जो फादर हैं उनकी जो ईयरली इनकम है, यानी जो वार्षिक आय है, वार्षिक आय का मतलब है जो साल भर की पूरी उनकी इनकम है वो यहाँ पर फिल करी जाएगी। उसके बाद लिखा है परमानेंट एड्रेस, जहाँ पर आप रहते हैं जो स्थायी पता है वो यहाँ पर लिखा जाएगा, ठीक है। स्थायी पता का मतलब अगर आपका कोई एड्रेस ढूंढे तो आप वहाँ पर मिल जाए, अवेलेबल हो, इस तरीके से। तहसील जो भी आपकी लगती हो जहाँ से, तो वो यहाँ पर आप फिल कर देंगे। ये है डिस्ट्रिक्ट एंड सिटी, यानी कि आप जिस, जिस डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं वो भी लिखना है, साथ में सिटी, कौन सी सिटी से आप बिलोंग करते हैं वो भी आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। पिन कोड अगर हम बात करें शाहजहां उत्तर प्रदेश की पिन कोड की तो वो होती है चौबीस दो हज़ार एक, तो आप ये यहाँ पर फिल कर देंगे अगर आप यूपी से हैं तो।
उसके बाद स्टेट, स्टेट हमारा यूपी है तो हम यहाँ पर यूपी को फिल कर देंगे, यानी कि उत्तर प्रदेश। उसके बाद यहाँ पर आपको आगे दे रखा है मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको लिखना है, व्हाट्सअप नंबर लिखना है, ईमेल आईडी, अगर आपके पास ईमेल आईडी है, आप चलाते हैं, यूज़ करते हैं, तो आप ईमेल आईडी को यहाँ पर फिल कर देंगे। उसके बाद यह आधार नंबर को आपको यहाँ पर फिल करना होगा। कैटेगरी का मतलब है यहाँ पर आप जनरल से हैं, एस सी एस टी वाले हैं या ओबीसी, कौन सी कैटेगरी में हैं आप, तो वो आपको लिख देना होगा। ओके, ठीक है, आप चाहे तो टिक कर, यहाँ पर आपको राइट करना पड़ेगा। मान लिया ओबीसी वाले तो आपने यहाँ पर ओबीसी लिख दिया, या आपने लिखी, अगर आप जनरल वाले हैं तो आपने जी ई एन लिख दिया। ओके, समझ में आ गया। नेशनैलिटी यानी कि आपकी राष्ट्रीयता क्या है, हम मान लिया हम यहाँ पर इंडियन हैं तो यहाँ पर हम नेशनैलिटी अपनी इंडियन भर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी नेशनैलिटी भरी जाएगी। उसके बाद रिलीजन, रिलीजन होता है धर्म, ठीक है, तो आप किस धर्म से बिलोंग करते हैं, हिंदू है, मुस्लिम है, जो भी है वो आपको यहाँ पर लिख देना होगा। कास्ट क्या है आपकी, जो भी आपकी कास्ट लगती हो तो वो आपको यहाँ पर लिख देना है। कास्ट का मतलब होता है जाति। ओके, उसके बाद आप रूरल, जो अर्बन से, आप अर्बन से बिलोंग करते हैं या रूरल से, तो वो यहाँ पर टिक करना होगा। अर्बन और रूरल क्या होता है, अर्बन का मतलब होता है अगर आप शहर में रहते हैं तो आप अर्बन पर टिक करेंगे, अगर आप गाँव से बिलोंग करते हैं, गाँव से आते हैं, गाँव में रहते हैं तो आप रूरल पर टिक करेंगे। तो फिर उसके बाद ये जो आपका नीचे है ये आपके भरने के लिए नहीं है, क्योंकि साफ साफ लिखा है फॉर ऑफिस यूज ओनली, कि इसको केवल ऑफिस वाले ही यूज करेंगे, तो यहाँ पर तो आप इसको नहीं भरेंगे। उसके बाद चलिए आगे चलते हैं। ये हमारा नेक्स्ट पेज है, यहाँ पर लिखा हुआ है guardian name and postal address. यहाँ पर आपका पूरा गार्जियन, जो भी अगर आप गार्जियन फादर लगा रहे हैं फादर के लिए, तो आप अपने यहाँ पर फादर का नेम लिख देंगे या किसी भी गार्जियन का नेम और पोस्टल एड्रेस लिख देंगे, जो भी आपका पता है वो। फिर उसके बाद तहसील, यहाँ पर फिर से तहसील भरी जाएगी और डिस्ट्रिक्ट और सिटी को भरा जाएगा, ये हम आपको बता चुके हैं पहले भी। सेम वही चीज़ आ रही है, फोन नंबर लिखना है, व्हाट्सअप नंबर लिखना है। अब ये देखिए, अगर आप मुस्लिम हैं तो यस कर दीजिए, नहीं है तो नो पर टिक कर दीजिए। स्पेशल कैटेगरीज यानी कि जो आपका लास्ट ईयर था, जो भी मान लिया आपके पास अगर ट्वेल्थ अभी लास्ट ईयर आप हैं और आपके पास कोई भी इसमें से कोई भी कैटेगरी में आप रहे हो, जैसे एनसीसी है, एनएसएस है, आरआर है, स्पोर्ट्स है, इनमें से कोई भी कैटेगरी में अगर आप थे पहले लास्ट ईयर में तो आप उसमें टिक कर दें। ओके, उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है details of last qualifying examination, यानी कि जो आपने जो भी लास्ट किया है लास्ट क्वालिफाइंग एग्जाम, तो उसको आपको फिल कर देना। मान लिया अभी आप ट्वेल्थ पास हैं और अभी आप करने जा रहे हैं बीएससी, बीकॉम या आप करने जा रहे हैं बीए, जो भी आप करने जा रहे हैं अंडर ग्रेजुएशन आप करने जा रहे हैं, तो आपको ट्वेल्थ की डिटेल्स यहाँ पर करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको क्या करना है, लास्ट क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन के बारे में फिल करना पड़ेगा। कैसे करेंगे वो भी बता देते हैं। लिखा हुआ है एग्जाम पास्ड, यानी कि यहाँ पर लिखा जाएगा कि जो भी आपका क्लास का नेम है, यानी ट्वेल्थ है, इलेवेंथ है, जो भी क्लास है वो यहाँ पर लिखा जाएगा। Name of board of university, आप यूपी बोर्ड से, सीबीएसई बोर्ड से, वो लिखा जाएगा। उसके बाद इंस्टीट्यूशन एंड स्कूल लिखा हुआ है, तो आपका जो भी आप जिस स्कूल से करे हो तो उस स्कूल का नेम लिखा जाएगा। रोल नंबर आपका लिखा जाएगा, किस सन में आपने पास किया उस सन को लिखा जाएगा। सब्जेक्ट ऑफर, क्या आपके पास सब्जेक्ट थे उस क्लास में वो लिखा जाएगा। आपने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए, यानी कि कितने मार्क्स आपके आए वो लिखे जाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर टोटल लिखा है मैक्सिमम मार्क्स, यानी कि टोटल जो मार्क्स है वो लिखा जाएगा। डिवीजन आपकी क्या रही और परसेंटेज ऑफ मार्क्स, परसेंट आपकी क्या आई वो आपको लिखना है। पूरा बता दिया है आपको। उसके बाद लिखा हुआ है कि गैप Intervening period if any, यानी यहाँ पर लिखा हुआ कि अगर आपने बीच में कोई गैप लिया है, मान लिया आप कोई भी क्लास में है, अगर आपने कोई एक क्लास बीच में आपने एक साल का गैप ले लिया है, तभी आपको इस चीज़ को फिल करना होगा कितने साल का आपने गैप लिया है, तो वरना नहीं लिया है तो कोई बात नहीं है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है इसको भरने की। उसके बाद details of examination passed till date, यानी यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो आप पास कर चुके हैं उन चीज़ों को आपको इसमें इस टेबल में फिल करना होगा। अगर ये है टेंथ, तो टेंथ तो आप पर, पर, पास ही कर चुके होंगे अगर आप करने जा रहे हैं ग्रेजुएशन, तो यही सेम लिखा जाएगा। बोर्ड यूनिवर्सिटी लिखी जाएगी, यानी आप यूपी बोर्ड से हैं या सीबीएसई से हैं, रोल नंबर है, किस सन में आपने पास किया, सब्जेक्ट आपके लिखे जाएंगे, कितने मार्क्स आपने ऑब्टेन किए, कितने का टोटल था, डिवीजन, और आपकी परसेंट ऑफ मार्क्स क्या है। और अगर आप रेगुलर हैं तो रेगुलर लिखिए, प्राइवेट है तो प्राइवेट। रेगुलर और प्राइवेट क्या है, जैसे कि कोई लोग आप नियमित रूप से स्कूल जा रहे हैं तो आप रेगुलर लिख देंगे, ठीक है। प्राइवेट किया है आपने कहीं बाहर से तो आप प्राइवेट फिल कर देंगे। ऐसे ही यहाँ पर आपको इंटर के लिए अगर आप इंटर कर चुके हैं तो आप इंटर के बारे में फिलअप कर देंगे। उसके बाद अगर आपने इनमें से कुछ किया हो नीचे तो इनके बारे में भी डिटेल में आप भर देंगे। जैसे कि अगर फर्स्ट ईयर की फर्स्ट सेमेस्टर की बात करें, बी ए बी कॉम जो भी आपने कर रखा है लास्ट ईयर में, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर फिलअप कर देंगे एक एक चीज़ को पढ़कर। समझ में आ गया होगा I hope इतना। आप आगे चलते हैं, आगे सब कुछ यहाँ पर फिल करना है अगर आप उस क्लास को पढ़ चुके हैं तो। आगे लिखा हुआ है कि 18 पॉइंट है यहाँ पर, यहाँ पर convicted of any offence yes or no, criminal case pending in a court under investigation by the police, यानी ये जो सारे ऑप्शंस हैं ये आप ऑप्शन तभी भरेंगे आपने अगर कोई क्राइम कर चुके हैं तो आप अपने पास्ट में, तो जैसे कोई आपने क्रिमिनल किया है या आप कोर्ट में गए हुए हैं और आपके ऊपर पुलिस इन्वेस्टिगेशन चली है, तभी आप इस कॉलम को भरेंगे, वरना इस कॉलम को भी आप छोड़ देंगे। इतना समझ में आ गया होगा। और फिर उसके बाद लास्ट में यहाँ पर आपका जो है लेफ्ट का लेफ्ट थंब लगेगा। थंब क्या होता है, जो ला, जो आपके उल्टे हाथ का अंगूठा है उसका यहाँ पर फिंगरप्रिंट लगेगा। और यहाँ पर आपको अपने फादर के या किसी गार्जियन के साइन करवा लेने हैं और उसका आपसे रिलेशन क्या है वो भी लिख देना। मान लिया अगर आपके फादर हैं तो आप चाहें तो फादर पर टिक करके नीचे साइन करवा सकते हैं। ये भी एक तरीका है कि आपके मान एक ब्रदर है या चाची है, जो भी हैं आपके गार्जियन, वो उनके आपने साइन करा लिया, नीचे उसका रिलेशन भी लिख दिया। उसके बाद यहाँ पर signature of the candidate in full, यानी कि जो जिसका ये फॉर्म भरा जा रहा है जिस बच्चे का, उस बच्चे के यहाँ पर साइन होंगे, डेट लिख दी जाएगी, प्लेस कहाँ से आप हैं वो लिख दिया जाएगा। यहाँ पर एक ऑप्शन बचा है नेम इन कैपिटल लेटर्स, जो भी आप रिलेशन है जिसका जो साइन कर रहा है उसका नेम यहाँ पर लिखा जाएगा कैपिटल लेटर्स में। ओके, I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद ये एक और फॉर्म आता है, ये भी भरने के लिए यहाँ पर एस आर नंबर, जो कि अगर आप पहले पढ़ चुके हैं, अगर आप ओल्ड स्टूडेंट हैं तो आपके पास होगा, नहीं है आप अगर न्यू स्टूडेंट हैं तो आपको ये यूनिवर्सिटी या कॉलेज वाले आपको दे देंगे। उसके बाद लिखा हुआ है श्री कुमारी या श्रीमती, यहाँ पर जो भी आप हैं अपने नेम को फिल करेंगे। अब यहाँ पर क्या भरा जाएगा, देखिए एस है यहाँ पर सन यानी कि बेटा, डी फॉर ए डॉटर यानी कि बेटी। आपको अगर आप बेटी हैं या आप बेटे हैं जो भी हैं आप सन डॉटर कुछ भी, तो यहाँ पर अपने फादर का नेम लिखा जाएगा आपके। उसके बाद लिखा हुआ है कि is admit to class, आप किस क्लास में आप एडमिशन लेना चाहते हैं उस क्लास को लिखना पड़ेगा। जो भी आपके पास सब्जेक्ट है वो लिखे जाएंगे। यहाँ पर सेक्शन और ग्रुप जो है ये आपको कॉलेज बता देगा, जो भी आप जिस कॉलेज में जाएंगे उस कॉलेज के जरिए आपको पता चल जाएगा। उसके बाद अगर हम नीचे चले तो लिखा हुआ है यहाँ पर सब्जेक्ट्स, जो भी आपके पास सब्जेक्ट्स होंगे वो आप लिख देंगे। यहाँ पर आपके उस सब्जेक्ट्स के टीचर्स के सिग्नेचर होंगे और यहाँ पर भी प्रैक्टिकल के ग्रुप्स के बारे में लिखा जाएगा और उनके उन टीचर्स के सिग्नेचर कर दिए जाएंगे।
अंडर ग्रेजुएट है तो आप अंडर ग्रेजुएट पे टिक करेंगे और अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन करने जा रहे हैं तो आप उस पर टिक कर देंगे। जो भी आप करना चाहें इस पर टिक कर सकते हैं, एक ही पर करना होगा। फिर उसके बाद यहाँ पर चलते हैं तो ये कि स्लिप मिल जाती है जो आपके पास ही रहेगी। यहाँ पर लिखा हुआ है नेम ऑफ the applicant, यानी कि इस यहाँ पर आपका नेम पड़ेगा जिसका ये admission form है। यहाँ पर डेट, यहाँ पर क्लास लिखा जाएगा। मान लिया अगर आप बीएससी कर रहे हैं तो आप बीएससी भर देंगे, कौन सा ईयर है तो आप टिक कर देंगे, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर। यहाँ पर फादर का नेम पड़ेगा, कौन से सब्जेक्ट्स हैं आपके पास वो लिखे जाएंगे। मदर का नेम यहाँ पर फिलअप किया जाएगा और लिखा हुआ है signature and date of receiver, यानी कि यहाँ पर सिग्नेचर किए जाएंगे और जिस डेट को आपने ये रिसीव किया है उस डेट को आपको फिल करना पड़ेगा। तो I hope पूरा वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इस admission form के संग एक आपको लाइब्रेरी कार्ड भी मिलता है। इस लाइब्रेरी कार्ड से आप क्या कर सकते हैं, जो भी आपके कॉलेज में लाइब्रेरी है उसमें आप किसी भी बुक को ले सकते हैं पढ़, पढ़ने के लिए, फिर आप उस बुक को वापस कर सकते हैं। ओके, तो इसलिए लाइब्रेरी कार्ड को दिया जाता है। सेम वही प्रोसेस यहाँ पर भी है हमारा, वही चीज़ें भरी जाएंगी। यहाँ ये आपको कॉलेज से मिलेगा लाइब्रेरी कार्ड भी, ये भी लाइब्रेरी कार्ड के जो सर होंगे वो आपको दे देंगे। यहाँ पर आपका नेम पड़ेगा, यहाँ पर क्लास पड़ेगा, सेक्शन और ये मोबाइल नंबर यहाँ पर आपका पड़ जाएगा और ये वहाँ फादर नेम पड़ जाएगा, एड्रेस जो है वो आपका पड़ जाएगा, फ़ोन नंबर है जो भी आपके, अगर आप पीजी वाले सब्जेक्ट है तो आप यहाँ भरेंगे, यूजी वाले सब्जेक्ट है तो आप नीचे भरेंगे। कौन सी कैटेगरी से आप हैं तो उस पर क्लिक कर देंगे, टिक कर देंगे, जनरल है या ओबीसी, एससी, एसटी या माइनॉरिटी जो भी आप हैं उस पर आप टिक कर देंगे। और फिर इधर दे रखा है वही सारी चीज़ें हैं जो इधर थी। ओके, सब कुछ हमने आपको बता दिया। यहाँ एक फोटो लग जाएगा, एक यहाँ पर आपका फोटो लग जाएगा और यहाँ पर आपके साइन हो जाएंगे और यहाँ पे लिब्रेरियन के साइन हो जाएंगे जो भी आपका ये सबमिट करेगा। तो I hope पूरा वीडियो हमने आपको अच्छे से समझा दिया, पूरे फॉर्म को अच्छे से हमने डिटेल में बता दिया है किस जगह पर क्या चीज़ को भरा जाएगा। फिर भी कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और ऐसा हम पहले भी बता चुके हैं, आप अगर इस फॉर्म को भर सकते हैं, समझ में अगर आपको आ गया है तो आप किसी भी फॉर्म को भर सकते हैं। अब आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी किसी से भी कहने की कि आप मेरा फॉर्म भर दें। तो वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो आप प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे फिर मिलते हैं एक ऐसे ही क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।